Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट का फाइनल Seat Matrix आ चुका है और इसमें खुशी की बात यह है कि अभी भी government की फाइव सीट्स वैकेंट हैं stray vacancy round के लिए। इसमें चार seat मैनेजमेंट की बाकी हैं government कॉलेजेस में और private मैनेजमेंट की सीटें भी अभी बाकी हैं। ये राजस्थान के लिए स्टूडेंट के लिए अच्छी खबर है क्योंकि इनमें Cutoff लो रहेगी। अभी अभी इन सीट्स के लिए कितनी Cutoff जा सकती है इसके बारे में हम बात करेंगे। इसके साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इसका शेड्यूल क्या रहेगा, कैसे कैसे स्टूडेंट को ये Counselling अटेंड करनी है स्ट्रे वैकेंसी के लिए। तो सबसे पहले हम सीट्स देख लेते हैं कौन सी College में कितनी सीट्स हैं। तो government seat की बात करें तो पाली medical college में दो seat यूआरबी की हैं, एक seat ईडब्ल्यूबी की है यानी ईडब्ल्यूएस बॉयज की है, एक seat ओबीसी बॉयज की है और एक seat एससी बॉयज की है। तो इन सबको मिला के पांच seat medical college पाली में अभी बची हुई हैं। और इन कॉलेजेस की अगर हम Cutoff देखें तो ये 611 के नियर बाई इनकी Cutoff रहेगी। कारण ये है कि 611 तक government कोटा में seat मिल चुकी है, all india quota की जो सीटें हैं वो मिल चुकी हैं। तो हम ये Idea लगा रहे हैं कि 611 से लेके 615 तक जनरल और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट को पाली का medical college मिल जाएगा, जो 27 को Counselling अटेंड करेंगे जयपुर में। उसका शेड्यूल मैं आगे आपको बता देता हूं। तो ये तो थी government की सीटें, यानी कि government पाली medical college में पांच seat अभी भी government seat बची हुई है stray vacancy round के लिए। अब बात करें मैनेजमेंट seat की, तो मैनेजमेंट seat की चार seat अभी भी बची हुई हैं मैनेजमेंट की, वो आप देख सकते हैं। एक seat इसमें बची हुई है ओबीसी गर्ल्स की जीएमसी बाड़मेर में, एक seat ओबीसी गर्ल्स की बची हुई है इसमें जीएमसी चित्तौड़गढ़ में, और एक seat बची हुई है जीएमसी धौलपुर में। तो ये तो ओबीसी गर्ल्स की तीन seat इसमें बची हुई हैं और इसमें एक seat बची हुई है जीएमसी दौसा में ईडब्ल्यू गर्ल्स की, यानी ईडब्ल्यूएस गर्ल्स की एक seat पेमेंट seat बची हुई है। तो ये सीटें पेमेंट seat बची हुई हैं government medical कॉलेजेस में।
इसके अलावा private medical college में भी सीटें बची हुई हैं। private में जो सीटें बची हुई हैं वो हैं जेएनयू में सीटें हैं, इसके बाद में जेएनयू के अलावा पैसिफिक में सीटें हैं और इसमें बाकी जो सीट्स हैं इसमें पैसिफिक में सीट्स हैं। तो इस प्रकार से ये private medical college में भी सीटें अभी बची हुई हैं। आप एक बार Seat Matrix देख लें। private में अगर आप admission लेना चाहते हैं तो इसके लिए सीट्स देख लें। जनरल की seat भी बची हुई हैं और private में मैनेजमेंट की seat भी बची हुई है। तो जिन कैंडिडेट को private में admission लेना है उनके लिए ये सीटें बची हुई हैं। तो ये खुशी की बात है कि Cutoff डाउन रहेगी। अब पेमेंट seat की क्या Cutoff रहेगी, तो पेमेंट seat की Cutoff 575 से ऊपर ही रहने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि इसमें हर बार की तरह रिकॉर्ड देखा गया है कि बच्चे इसमें बचे हुए होते हैं अपर कैटेगरी के, वो कहीं private में admission के चक्कर में रहते हैं, कहीं कर्नाटका, केरला, वहाँ से छोड़ के फिर यहाँ सीट्स लेने की आ, उनको यहाँ पॉसिबिलिटी बन जाती है, वो यहाँ seat लेने के उसमें फिर मन बना चुके होते हैं। तो मैं सोचता हूँ कि ये 570 या 575 से अबोव ही जाने की पॉसिबिलिटी है। पेमेंट की seat कभी आगे वाले राउंड्स में जो सीटें कम होती हैं उनमें डाउन जाने की पॉसिबिलिटी नहीं होती है। फिर दूसरी बात, ये सीटें गर्ल्स की हैं तो गर्ल्स कैंडिडेट के लिए ये फायदा हो सकता है इसमें। तो ये तो मैंने आपको Cutoff बता दी दोनों कैटेगरी की। अभी बात करते हैं हम शेड्यूल की। तो इसका जो शेड्यूल है वो 27 सितंबर 23 को ऑफलाइन Counselling होनी है, जहां आपने mop up राउंड की Counselling करवाई थी राजस्थान की, वही वेन्यू रहेगा। 27 को जाना है आपने। प्रोसीजर सेम फॉलो होगा, जो आपने mop up राउंड में प्रोसीजर अपनाया था वही का वही सेम टू सेम प्रोसीजर है। आपको एंट्री पास डाउनलोड करना है। एंट्री पास डाउनलोड करने के बाद में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर के Counselling अटेंड करनी है। ये Counselling की जो वेन्यू है ये सुभाष नगर टीबी हॉस्पिटल के पीछे जयपुर में है, R U H S dental में होगी। तो ये मैंने सारी आपको कंडीशन बता दी है। ज्वाइनिंग का टाइम 27 से 29 सितंबर है। तो जिन कैंडिडेट्स को राजस्थान में seat लेनी है उनके लिए सुनहरा मौका है। पाली जैसे इंस्टीट्यूट में अभी भी seat बची हुई है तो वो seat ले सकते हैं। इसी के साथ में आप हमारे को चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम टाइम टू टाइम स्टूडेंट को देते रहते हैं। हमारी इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल ऑथेंटिक रहती है, हम बिल्कुल भी स्टूडेंट को कभी भी गुमराह नहीं करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।